जीएसटी लागू होने के बाद सरकार ने टैक्स चोरी के मामलों में कमी का दावा किया था, लेकिन झाबुआ में सामने आए चांदी के आभूषणों की तस्करी के ताजा मामले ने सरकार के दावों पर सवाल खड़े कर दिए हैं।
यातायात पुलिस प्रभारी सूबेदार कोमल मीणा ने मुखबिर की सूचना पर करीब 80 लाख रुपए कीमत के सोने व चांदी के जेवरात तस्करी होते हुए बरामद किए। यातायात पुलिस ने कार्यवाही कोतवाली थाना क्षेत्र के फूलमाल चौराहे पर की। बड़े ही शातिराना ढंग से आरोपियों ने जीप के पिछले हिस्से और सीट के नीचे कैबिन बनाकर सोने चांदी के जेवर छुपाकर ले जाया जा रहा था। यही नहीं, आरोपियों ने गाड़ी के बोनट में भी जेवरात छिपा रखे थे। पुलिस के अनुसार जब्त किए गए सामान में अधिकांश चांदी के जेवरात हैं, जिनका करीब 200 किलो वजन है। पुलिस के अनुसार गुजरात के राजकोट से यह माल प्रदेश में रतलाम और इंदौर सप्लाई होना था। मामले को लेकर पुलिस ने आयकर विभाग के अधिकारी को सूचना दे दी है, जिसके बाद अगली कार्यवाही आयकर विभाग की ओर से की जाएगी। पुलिस ने तस्करी के मामले में वाहन के चालक समेत तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया है।
हाँ, एक महिंद्रा पिकअप गाड़ी में जो सूबेदार ट्रैफिक है कोमल मीना, उनको ये सूचना मिली थी कि इसमें चांदी बड़ी मात्रा में जा रही है। उसके लिए उन्होंने फिर थाने के स्टाफ के साथ उसको चेक किया तो उसमें करीब दो कुंटल चांदी है, उसकी तौल अभी चल रही है और उसके साथ में तीन लोगों को पकड़ा गया है और वो उन्होंने बड़े होशियारी से छिपा के इसको पीछे जो महिंद्रा पिकअप के पीछे जो के एरिया होता है जिसमें लगेज रखते हैं, उसमें एक केबिन बनाया हुआ था हिडन तरीके से, उसमें रखी थी, बॉनट में रखी थी और जहाँ ड्राइवर बैठता है उसकी जो सीट है उसके नीचे भी केबिन बनाया था, वहाँ छिपा के ले जा रहे थे। तो इसको हम जब्त कर रहे हैं और इसकी हम इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को भी सूचना देंगे ताकि वो भी अगर टैक्स चोरी का कोई मामला है तो उसका आकलन कर सके।
Bureau report, Dabang news.